प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपकी राधिका मैम और मेरी कक्षा में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा पाँचवीं से हिंदी हिंदी पढ़ेंगे, है ना? और इसमें हम पढ़ेंगे पाठ चार। आप लोग का पाठ चार पढ़ेंगे, Mai Sadak Hu। बच्चों, हमने पहले वीडियो में आप लोग के ये जो Mai Sadak Hu इस पाठ को हमने पढ़ा है, है ना। इसके बारे में जाना है कि सड़क कैसे बनती है, सड़क बनाने में क्या-क्या चीज़ का उपयोग किया जाता है, है ना, सड़क कैसे दिखाई देती है, सड़क को, सड़क के ऊपर हमें क्या करना चाहिए, कैसे चलना चाहिए, क्या, कूड़ा करकट फेंकना कहाँ फेंकना चाहिए, है ना, इस सब के बारे में हमने अपने पहले वीडियो में पढ़ा है। बच्चों, आज के वीडियो में हम इनके प्रश्न और अभ्यास करेंगे। तो चलो बच्चों, शुरू करते हैं हम इसके प्रश्न और अभ्यास। तो सबसे पहले तो देखते हैं कि यह है हमारा शब्दार्थ, और यहाँ पर जो दिया हुआ है ये है शब्द और ये इनके अर्थ हैं। शब्द हैं जो हमारे पाठ्य पुस्तक में जो हमने कहानी पढ़ी, जो पाठ पढ़े, उसमें से लिया गया है और ये उनके हिंदी में अर्थ है जो हमारे पुस्तक में है, हम इसको यहीं से कर सकते हैं। ठीक है, फिर हम आगे बढ़ते हैं इसके प्रश्न और अभ्यास में। तो प्रश्न और अभ्यास में बच्चों, इसमें देखिए पहला प्रश्न दिया है, सड़क बनाने के लिए कौन-कौन सी सामग्री की आवश्यकता होती है। कौन-कौन सी सामग्री की आवश्यकता होती है, तो हम इसे अपनी कॉपी में करेंगे। कैसे करेंगे, देखिए जैसे हमने यहाँ पर कॉपी बनाई हुई है, ऐसे ही आप लोग को भी कॉपी बनानी है, है ना। वो कॉपी में हम लिखेंगे पाठ चार, Mai Sadak Hu, और प्रश्न आप लोग अपने पुस्तक से देख करके लिखेंगे। मैंने सिर्फ यहाँ पर उत्तर दिया हुआ है। पहले आप लोग प्रश्न लिखेंगे, उसके नीचे ही आप लोग उत्तर लिखेंगे। हमारा पहला प्रश्न क्या था बच्चों, कि सड़क बनाने के लिए कौन-कौन सी सामग्री की आवश्यकता होती है। तो उत्तर लिखेंगे, सड़क बनाने के लिए हमें मिट्टी, पत्थर और रेत, डामर आदि की आवश्यकता होती है। क्या-क्या? सड़क बनाने के लिए मिट्टी, पत्थर, रेत और डामर, है ना, की आवश्यकता होती है। फिर देखिए हमारा दूसरा प्रश्न है, सड़क पर जगह-जगह गड्ढे बनने से क्या होता है। तो उत्तर लिखेंगे, सड़क पर जगह-जगह गड्ढे बनने से दुर्घटनाएं होती हैं। कभी-कभी ऐसी दुर्घटनाएं होती हैं कि मृत्यु तक हो जाती है, है ना। कहीं-कहीं बड़ी-बड़ी गड्ढे हो जाते हैं और नहीं देख पाने से क्या होता है, दुर्घटनाएं इतनी बड़ी हो जाती हैं कि लोगों की मृत्यु हो जाती है। फिर देखिए हमारे यहाँ प्रश्न तीसरा दिया हुआ है, सड़क पर स्पीड ब्रेकर क्यों बनाए जाते हैं। बच्चों ध्यान से देखेंगे, सड़क पर स्पीड ब्रेकर क्यों बनाए जाते हैं, तो हम उत्तर लिखेंगे, सड़क पर स्पीड ब्रेकर इसलिए बनाए जाते हैं ताकि वाहन की गति को नियंत्रित किया जा सके और सड़क दुर्घटना को कम किया जा सके, है ना। क्या करेंगे, सड़क पर स्पीड ब्रेकर बने रहने से लोग जब वहाँ पर पहुँचते हैं ना तो अपने गाड़ी को धीरे कर लेते हैं, जिससे दुर्घटनाएँ कम होती हैं, ठीक है। फिर है हमारा चौथा प्रश्न, सड़क दुर्घटना से बचने के लिए क्या-क्या उपाय करने चाहिए, है ना। तो हम उत्तर लिखेंगे, पहले सड़क दुर्घटना से बचने के लिए हमें निम्नलिखित उपाय करने चाहिए। पहला है, सड़क में बने छोटे बड़े गड्ढों की मरम्मत करनी चाहिए। फिर दूसरा लिखेंगे बच्चों, सड़क पर कूड़ा कचरा एवं केले के छिलके नहीं फेंकने चाहिए। तीसरा है, सड़कों पर स्पीड ब्रेकर बनाए जाना चाहिए। सड़क पर स्पीड ब्रेकर बनाए जाना चाहिए। और चौथा है, चौराहों पर ट्रैफिक सिग्नल की व्यवस्था होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? ट्रैफिक सिग्नल की व्यवस्था होनी चाहिए। फिर है हमारा पांचवा प्रश्न है, देखिए, सड़क के दोनों ओर छायादार वृक्ष लगाने चाहिए क्यों, है ना। क्या कह रहा है प्रश्न, दोनों तरफ छायादार वृक्ष लगाने चाहिए क्यों? तो उत्तर लिखेंगे बच्चों, सड़क के दोनों ओर छायादार वृक्ष लगाना चाहिए क्योंकि गर्मी के दिनों में पैदल चलने वालों को इनसे आराम मिलती है। धूप की तपन से वृक्ष हमें शीतलता प्रदान करता है, ठीक है। फिर हम प्रश्न क्रमांक छठवां देखेंगे, क्या तुम इस बात से सहमत हो कि गांव-गांव में सड़कों के विकास होने से जनजीवन आसान हो गया है? इसकी पुष्टि हेतु तर्क कीजिए। क्या कह रहा है, तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो उत्तर क्रमांक छठवां लिखेंगे, हाँ मैं सहमत हूँ कि गांव-गांव सड़कों के विकास होने से जनजीवन आसान हो गया है। सड़कों का निर्माण होने से ग्रामीण व्यक्तियों को अपनी मंजिल तक पहुँचने में आसानी हो गई है तथा समय पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में सहायता मिलती है। समय की भी बचत होती है। सड़कें गांव एवं शहर को जोड़कर गांव के विकास में बहुत मददगार साबित हुई है, है ना। क्या है, गांव-गांव को जोड़ करके, शहरों से जोड़ करके बहुत सारी हमारी समस्याएं आसान हो गई हैं। फिर देखते हैं पगडंडी व सड़क में क्या अंतर है।
तो उत्तर लिखेंगे, पगडंडी खेतों आदि से बीच का पतला व संकीर्ण रास्ता है जो आने जाने के कारण बन जाती है, जबकि सड़क भूमि पर बने ऐसे मार्ग को कहते हैं जिसे समतल बनाकर या अन्य रूप से विकसित करके उसे परिवहन के लिए आसान कर दी जाती है। समझ में आया बच्चों? पगडंडी जो हम चलते हैं ना तो रास्ता बन जाता है, पर सड़क उसका निर्माण किया जाता है। आठवां प्रश्न है कभी कभी मेरे इन दुखदाई गड्ढों को भर दिया जाता है किसी फटे हुए कपड़े में लगी लेथड़ी पैबंद की तरह। लेखक ने गड्ढों को भरने की क्रिया को फटे हुए कपड़े में पैबंद लगाने का समान बताया है। तो हम उत्तर लिखेंगे, सड़कों पर कूड़े करकटों के ढेर के लिए हम साफ सुथरे कपड़े पर लगे दाग धब्बे की तरह कहेंगे, है ना। जब कूड़े करकट को क्या कह रहा है कि हमारे साफ सुथरे कपड़े में जैसे दाग लगता है ना, वैसे ही सड़क पर कचड़े को बीच में फेंकना वही दाग धब्बों की तरह कहेंगे, कह रहा है। फिर इसी में प्रश्न हमारा ख है, ख को देखते हैं, ख क्या कह रहा है, सड़क के किनारे खड़े हरे भरे वृक्षों की पंक्तियों के लिए क्या कहेंगे? तो उत्तर है, देखिए हमने यहाँ बनाया है, सड़क के किनारे खड़े हरे भरे वृक्ष की सड़क सुरक्षा के लिए तैयार पहरेदार की तरह कहेंगे। क्या कहेंगे इन्हें? पहरेदार की तरह कहेंगे। फिर हमारा प्रश्न नौवां है, मान लो सड़क बोल सकती तो वह हमसे क्या कहती? प्रश्न कह रहा है अपने ऊपर कूड़ा फेंकने वालों से क्या कहती, है ना। तो कहती, अगर सड़क बोल सकती तो अपने ऊपर कूड़ा करकट फेंकने वालों से कहती कि भाई सड़क पर कूड़ा ना फेंको, कूड़ेदान में फेंको, इससे साफ सफाई भी रहेगी और दुर्घटनाएं भी नहीं होंगी। फिर है, केले के छिलके पर पांव पड़ने से अपने ऊपर गिरने वाले बालक को सांत्वना देते हुए सड़क क्या बोलती? तो केले के छिलके पर पांव पड़ने से अपने ऊपर गिरने वाले बालक को सांत्वना देते हुए सड़क कहती कि अरे मेरे बच्चे उठो और संभल करके चलो। फिर है हमारा ग, धूप के ताप से शीतल करने वाले वृक्षों से, तो अपनी छाया से धूप के ताप से शीतल करने वाले वृक्षों से सड़क उन्हें धन्यवाद कहती और उनका आभार मानती, है ना, उनका आभार मानती।
उसके बाद क्या है देखिए यहाँ पर प्रश्न दसवां है, एक वृक्ष ही विकराल काले कलूटे बड़े बाल, है ना, ऐसे हैं आदमी, तो इसको क्या कहेंगे हम? राक्षस। क्या कहेंगे बच्चों? राक्षस के समान। और एक बहुत ही बड़े तालाब को हम क्या कहेंगे? समुद्र के समान। और हरे भरे वृक्षों की कुटिया को हम क्या कहेंगे बच्चों? तो आश्रम, आश्रम के समान। ठीक है, अब ग्यारहवा यहाँ पर से दिया हुआ है, सड़क को जोड़ती है और सड़क पर।
बच्चों प्रश्न ग्यारह को एक बार हम फिर से देखते हैं। इनमें से अनुपयुक्त को अलग निकालिए। क्या कह रहा है बच्चों प्रश्न हमें इनमें से अनुपयुक्त को बाहर निकालना है। अ है सड़क जोड़ती है, है ना, सड़क का क्या क्या जोड़ती है इसे देखते हैं। गांव से गांव को, गांव से शहर को, शहर से शहर को और शहर से आकाश को। तो क्या नहीं जोड़ती बच्चों सड़क? शहर से आकाश को, है ना। तो हम हम किसको अलग करेंगे? घ को। तो प्रश्न क्रमांक है, इसका उत्तर में हम क्या लिखेंगे? उत्तर में हम घ लिखेंगे, शहर से आकाश को सड़क नहीं जोड़ती है। और ब है सड़क पर हमेशा, तो क है बाईं ओर चलना चाहिए, ये भी सही है। वाहन तेज गति से नहीं चलाना चाहिए, ये भी सही है। कचरा फेंक देना चाहिए, संकेतों को ध्यान में रख के चलना चाहिए, ये भी सही है। तो क्या गलत है बच्चों? कचरा फेंक देना चाहिए, है ना, हमें सड़क पर कचरा नहीं फेंकना चाहिए और यहाँ दिया है कचरा फेंक देना चाहिए, तो इसको हम अलग कर देंगे। तो उत्तर में क्या लिखेंगे? उत्तर ब करके कचरा फेंक देना चाहिए। ठीक है बच्चों, है ना। यहाँ से क्या होता है हमारा ये जो पाठ है आपका यहाँ तक कंप्लीट होता है। पाठ का नाम था हमारा क्या है? Mai Sadak Hu. पाठ चार Mai Sadak Hu. पहले वीडियो में बच्चों हमने इसके कहानी पढ़ी कि सड़क कैसी है, कैसे गुजरती है, किससे किससे बनती है, है ना, इसको बनाने में क्या-क्या लगता है, ये सब हमने पढ़े हैं। और अभी अभी दूसरे वीडियो में हमने इसके अभ्यास प्रश्न किए हैं, किए हैं ना। तो अब मैं बच्चों आपका अगला पाठ लेकर के आऊँगी। आपके पाठ का नाम है रोबोट, है ना। आपके पाठ का क्या नाम है? रोबोट। इसे लेकर के आऊँगी अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बच्चों आप लोग घर में रहें, स्वस्थ रहें, सेफ रहें। धन्यवाद बच्चों।